कोरंगी के रिहायशी अज़ीम पायलट बनना चाहते थे। अज़ीम पायलट तो ना बन सके, मगर आज भी अपने शौक़ की तकमील में मगन रहते हैं।
पायलट बनने का बड़ा शौक़ था लेकिन बन नहीं सका।
जैसा कि यह हेलीकॉप्टर जो कि उनके घर की छत पर मौजूद है, इस वक्त यह हेलीकॉप्टर कोरंगी के रिहायशी तमाम बच्चों और बड़ों की निगाहों का मरकज़ है।
बहुत सारे लोग इधर से गुजरते हुए हेलीकॉप्टर को बड़े शौक़ से देखते और बहुत सारे बच्चे इधर रोज़ाना आके इनके मोबाइल अपने मोबाइलों में तस्वीर और फिल्म वगैरह बनाते।
यह हेलीकॉप्टर देखने में ऐसा महसूस होता है कि अभी छत से उड़ने को तैयार है, मगर यह हेलीकॉप्टर दरअसल पानी स्टॉक करने का टैंक है जो कि अपनी ज़ाहिरी शक्ल में हेलीकॉप्टर दिखता है।
मेरा साइन भी जहाज़ों जैसा है, ये साइन मैं तब्दील करना चाह रहा हूँ। उसने कहा कि भाई ऐसा साइन तो पूरी दुनिया में नहीं है, आप ये क्यों तब्दील करना चाह रहे हैं, ऐसा साइन तो हमने पहली बार देखा है।
अज़ीम इसके करीब खड़े होकर और इसे छूकर खुशी महसूस करते हैं। शहर कराची जहां हुसूल रिज़्क के वास्ते इंसान मशीन बन चुका है, वहीं इंसान अपनी छोटी छोटी खुशियों से रिश्ता जोड़े रखना चाहता है। कैमरामैन मोहम्मद अज़ीम के हमरा Qaisar Wajdi, metroone Karachi.